नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Swara Unacademy classes पर। जैसा कि आपको पहले से पता है कि सीटेट का एग्ज़ाम पाँच जुलाई को होना है, तो उसी के टर्म्स में आज हम उपस्थित हुए हैं पंद्रह क्वेश्चंस लेकर, मोस्ट इम्पोर्टेंट फिफ्टीन क्वेश्चंस, और वो भी फिफ्टीन क्वेश्चंस सिर्फ और सिर्फ पेडागोजी के। तो हमारे वीडियो को वीडियो में अंत तक बने रहिए और उन पंद्रह क्वेश्चंस को आप उनके आंसर्स और विद एक्सप्लेनेशन के साथ समझिए और उसके पीछे के कॉन्सेप्ट्स को समझने की कोशिश करिए। इसमें से आपको और क्वेश्चंस भी मिल सकते हैं सीटेट में, और अगर क्वेश्चंस नहीं तो इस पे बेस्ड कॉन्सेप्ट, इस जो हम कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे सवाल के साथ साथ, उस कॉन्सेप्ट पर भी आपको कोई ना कोई सवाल जरूर मिलेगा। तो इसलिए आप ये महत्वपूर्ण पंद्रह क्वेश्चन इस वीडियो में पढ़िए और नेक्स्ट वीडियो का आप वेट करें, उसमें भी पंद्रह क्वेश्चंस और मिलेंगे। इस तरीके से एक सीरीज चलेगी जब तक आपका एग्ज़ाम ये नहीं हो जाता है पाँच जुलाई का। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को, और पूरा वीडियो देखने के लिए अंत तक बने रहें हमारे इस वीडियो में। तो पहला क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, एनसीएफ 2005 के अनुसार विद्यालयों में गणित शिक्षा का मुख्य उद्देश्य यह है। यानी यहाँ पर हमें जो है गणित शिक्षा, गणित शिक्षा के टर्म्स में मुख्य उद्देश्य की बात करनी है। सीटेट की एक खासियत है कि इससे पॉइंट टू पॉइंट पढ़ना होता है, शब्दों पे गौर करना होता है, जल्दबाजी में उत्तर देने की आवश्यकता नहीं होती। यहाँ यहाँ बहुत ही आप सोच समझकर शब्दों पर गौर करेंगे, उसके बाद ही हम इसका उत्तर देना चाहेंगे। तो यानी आप सवाल सारा पढ़ लिए होंगे, ऑप्शन पढ़ लिए होंगे। तो इसमें देखिए, जैसे जो गणित शिक्षा का मुख्य उद्देश्य है, पहले इसके कॉन्सेप्ट को डिस्कस करते हैं। तो यहाँ मुख्य उद्देश्य गणित का क्या है एनसीएफ का, कि यहाँ पर जो भी है कि गणित शिक्षण के लिए हमारे जो भी हैं उसमें बताया गया है कि विद्यालयों में गणित शिक्षा का जो मुख्य उद्देश्य हमारा होता है कि बच्चे चिंतन कर सकें और उसका जो है गणित के टर्म्स में सीख सकें। साथ ही बालक, बालकों को यह अन्य कौशलों के विकास में भी सहायक होता है। यानी इनके कहने का मतलब ये होता है कि गणित सिर्फ गणित विषय के लिए ही नहीं है, ये दूसरे विषयों को सीखने में भी और उसके कौशलों के विकास करने में भी सहायक होती है। और गणित में हमें चिंतन करने की जो है का मौका मिलता है। तो यानी हम यहाँ पर देखिए चिंतन करने से संबंधित, सोचने विचारने से संबंधित, तो अब पढ़ना शुरू करते हैं। देखिए संख्या संबंधी कौशल का विकास करना, समस्या तो संख्या संबंधी विकास करने से सिर्फ एक ही चीज से थोड़ी मतलब हो सकता है। समस्या समाधान कौशल, सिर्फ समस्या का समाधान मिल जाने से सारी चीजें नहीं हो पाएंगी, ना तो विश्लेषणात्मक योग्यता को पोषित करता है, यानी ये सब पर्टिकुलर एक एक पॉइंट को लेकर ही यहाँ पर लिखे गए हैं ऑप्शंस। लेकिन जो आप फोर्थ ऑप्शंस पढ़ेंगे तो देखिए उसमें सब कुछ आ जाता है। बच्चे की चिंतन प्रक्रिया का गणितीयकरण करना, यानी जो चिंतन उसकी प्रक्रिया है उसका जब हम गणितीयकरण करेंगे तो बच्चा जो है अन्य विषयों से भी उसे रिलेट कर पाएगा। तो यहाँ जो पहला पॉइंट हमारा होता है वो सही हो जाता है, क्वेश्चन नंबर वन का ऑप्शन नंबर फोर सही हो जाएगा। अब चलते हैं अगले सवाल की तरफ। अगले सवाल में एक स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट भी सीटेट में आते हैं, एक दो स्टेटमेंट मिल ही जाते हैं। तो गणित अधिक गणित जानने की अपेक्षा यह जानना अधिक उपयोगी है कि गणितीयकरण कैसे किया जाए। अब देखिए, गणित तो हमने सीख लिया, जो है गणित तो हमने सीख ली है, लेकिन क्या उससे अधिक उसके उपयोग, उसका प्रैक्टिकल वर्क अपने आसपास की चीज़ों से भी तो रिलेट करना हमें आना चाहिए। तो जो ये चीज़ है इसको किसने कहा, तो इसका स्टेटमेंट जो है इस जगह पर जो आएगा डेविड वेलर ने जो है ये स्टेटमेंट दिया है। तो आप इस तरीके से इसको याद कर सकते हैं। तो हमारा इसका ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर टू इसका सही हो जाएगा। चलते हैं सवाल नंबर तीन की तरफ। अब सवाल नंबर तीन में हमारे पास है एनसीएफ 2005 के अनुसार गणित की पाठ्यचर्या महत्वाकांक्षी सुसंगत है और यह महत्वपूर्ण गणित पढ़ाती है। यहाँ महत्वाकांक्षी का अर्थ है, यहाँ सिर्फ और सिर्फ हमें महत्वाकांक्षी शब्द पर ध्यान देना है। आप समझिए जो ये वर्ड है इस वर्ड पर हमें यहाँ पर ध्यान देना है। तो यहाँ क्या होता है कि बच्चों में जो है हमें पहला क्या है, संकीर्ण उद्देश्य समझिए, तो संकीर्ण शब्द को ही पकड़ लीजिए आप, तो ये नहीं संकीर्ण की तो बात ही नहीं करनी है कहीं पर भी। हमें संकीर्ण मानसिकता, संकीर्ण चीज़ें, इस तरीके का ज्ञान ही बच्चों को इस तरीके के थॉट्स ही नहीं देने हैं कहीं पर। तो ये पहला ऑप्शन गलत हो गया। दूसरा ऑप्शन है विद्यालय में गणितीय शिक्षण के उच्च उद्देश्य, तो ये तो कुछ बन रहा है क्योंकि यहाँ उच्च उद्देश्यों की बात की जा रही है। अब आइए तीसरा पढ़ते हैं, गणित की समस्याओं का हल करने के एक से अधिक तरीकों का शिक्षण, यानी हम एक सवाल को कई तरीकों से भी हल करने की कोशिश करते हैं, उससे भी बहुत ज़्यादा विकास होता है। विविध प्रकार के गणित का शिक्षण जैसे अंकगणित, बीजगणित, ज्यामिति और आंकड़ा प्रबंधन। तो यहाँ सिर्फ महत्वाकांक्षी है, यानी एक पर्टिकुलर टारगेट या उस तरीके की चीज़ों को समझना है हमें। तो यहाँ हम इन विषयों से कोई संबंध नहीं होगा, सिर्फ उच्च उद्देश्य की प्राप्ति जो है को खोजना ही हमारा लक्ष्य होना चाहिए। तो यानी जो हमारा ऑप्शन सही होगा वो ऑप्शन सही होगा ऑप्शन नंबर टू। अब चलते हैं अपने अगले सवाल की तरफ, सवाल नंबर चार की तरफ। सवाल नंबर चार में है, अनिल सभी प्रश्नों के मौखिक उत्तर देता है, यानी अनिल सभी प्रश्नों के मौखिक उत्तर दे रहा है, मौखिक उत्तर दे रहा है। तो जब मौखिक उत्तर दे रहा है, परंतु जब वो समस्याओं के हल लिखता है, यानी वो लिख रहा है जब, तो गलतियां करता है, यानी वो मौखिक तो बोल पा रहा है, समझ पा रहा है, कह पा रहा है, लेकिन जब वो उसी चीज़ को लिखता है तो वो लेखन में गलतियां करने लगता है। तो गलतियों को हटाने हेतु, यानी उसकी गलतियों को कम करने के लिए, यानी उसकी गलतियों में जो लेखन गति गलतियां हैं उनमें सुधार करने के लिए आप उपचारात्मक विधि कौन सी सर्वश्रेष्ठ है, यानी उस पर इतनी सारी चीज़ें आपको दी गई हैं, चार ऑप्शन दिए गए हैं, उन पे आप कौन सा किसके बारे में आप बताएंगे। तो उसे देखिए इसमें क्या है कि यहाँ पर उसने उसे प्रतिदिन दस समस्याओं का कार्य देना चाहिए, यानी दस समस्याओं की, यानी उसे हम होमवर्क दे दें। तो क्या सिर्फ होमवर्क, आप सोचिए सिर्फ होमवर्क दे देने से क्या उसके लेखन संबंधी जो विकार हैं वो सही हो जाएंगे? नहीं होंगे। जो जो गलती यहाँ बच्चा कर रहा था वही तो वो लेखन में वहाँ घर पे भी करेगा, तो यानी ये चीज़ नहीं हो सकती, उसको समझाना पड़ेगा। तो यानी ये पहला ऑप्शन गलत हो जा रहा है। दूसरे ऑप्शन की तरफ से उसे श्यामपट्ट पर समस्या हल करने को कहना चाहिए। तो उसे हम अगर हम समस्या हल करने के लिए सीधा सा हम दे देंगे कि आप हल कर लीजिए, हम उसको बुला लें, ब्लैक बोर्ड पे खड़ा कर दें, तो उसका तो वैसे भी कॉन्फिडेंस लूज है, वो सॉल्व नहीं कर पा रहा, उसका बच्चे मजाक भी बना सकते हैं, तो उसका कॉन्फिडेंस लेवल और लो हो जाएगा। तो इस पॉइंट को भी हम यहाँ पर अभी नहीं कह सकते, क्योंकि उसे थोड़ी सी चीज़ें आनी चाहिए, फिर उसको हम मोटिवेट करें और बोर्ड के तक ले जाएं, तब उसका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। तो पहले जो उसमें त्रुटियां हैं उनका हम उपचार करें, निदान करें, फिर उपचार करें, उसके बाद ही हम चीज़ों को आगे कर पाएंगे। तो यहाँ अब अगले वाले ऑप्शन पे चलते हैं, यानी दूसरा ऑप्शन भी हमारा गलत हो जा रहा श्यामपट्ट पर बुलाने की वजह से।
उसे ऐसे कार्यपत्रक, यहाँ कार्यपत्रक है, अब लिख लीजिएगा कार्यपत्रक है, देकर रिक्त स्थान भरने को कहना चाहिए कि जिसमें आंशिक रूप से समस्याएं हल की हुई हों। अब समझिए, छोटे बच्चे को थोड़ा सा हम लिख देते हैं, यानी हम लिख दें, जैसे हमने साल लिख दिया, अब उसमें क्या है, उसको हम डॉटेड सा दे सकते हैं, तो हम कहते हैं कि फेर लीजिए, या हमने कोई वर्ड लिख दिया मिलता जुलता, हमने कहा कि वर्ड लिख दीजिए। तो इस तरीके से उन चीज़ों को जो शब्दों का उसके में विकार आ रहा था उसे हम इस पॉइंट के हिसाब से आसानी से सही कर सकते हैं। और लगातार महीने भर विद्यालय समय के बाद अभ्यास, तो इसके लिए रिमेडियल क्लासेस की यहाँ पर कोई भी बात नहीं है, वो साथ में ही सीख जाएगा। तो यहाँ हमारा ऑप्शन जो है वो सही हो रहा है, ऑप्शन नंबर थ्री। अब चलते हैं सवाल नंबर फाइव की तरफ। सवाल नंबर फाइव में एनसीएफ से फिर है, तो यहाँ आप देखिए एनसीएफ 2005 के लक्ष्य कथन के अनुसार, लक्ष्य कथन के अनुसार विद्यालयी गणित उस स्थिति में नहीं होता जिस स्थिति में, उस स्थिति में नहीं होता जहां बच्चे, यानी पहला है कि लक्ष्य कथन की बात करनी है हमें, और विद्यालयी गणित उस स्थिति में नहीं होता जहां बच्चे आगे डैश है, यानी इसमें से एक पॉइंट को उठाना है और हमें उसे फिल करना है। तो यहाँ देखिए, पहला है गणित का आनंद उठाने के लिए सीखते हैं, तो बच्चों को तो गणित से डर ही लगता है ज़्यादातर, तो उनका डर पहली बात तो हटाना होता है हमें। गणित को अपने दैनिक जीवन के अनुभवों के रूप में देखते हैं, तो यहाँ अनुभवों के रूप में देखते हैं, तो अनुभव और उसके रूप में देखना दैनिक जीवन में प्रयोग, तो उनको तो सिखाना है पहले। छोटे बच्चे हैं, अर्थपूर्ण समस्याओं को रखते और हल करते हैं, तो छोटी-छोटी चीज़ों को रखते हैं हल करते हैं। यहाँ ऐसा भी कोई नहीं, छोटे बच्चों के संदर्भ में समझना है, बड़े बच्चे के संदर्भ में नहीं समझना है हमें। यहाँ पर छोटे बच्चों के संदर्भ में समझना है। तो यहाँ चौथा ऑप्शन आप देख सकते हैं, सूत्रों और एल्गोरिदम को कंठस्थ करते हैं। कि बच्चा क्या करता है, बच्चा तुरंत आप कोई भी चीज़ लिखेंगे तो उसे वो रट लेता है, कंठस्थ करने की कोशिश करता है। तो ये ऑप्शंस यहाँ पर नहीं शब्द की वजह से सटीक हो जाता है, तो यहाँ ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। अब चलते हैं अपने सवाल, अगले सवाल के सवाल नंबर छः की तरफ। अब आप जियोजेब्रा सॉफ्टवेयर की सहायता से शिक्षार्थी डैश के द्वारा ज्यामिति की सभी अवधारणाओं को सीख सकते हैं।
अब देखिए, परिप्रेक्ष्य आधारित उपागम, परियोजना आधारित उपागम, व्याख्यान आधारित, तो इन सब चीज़ों की क्या है जरूरत नहीं। बच्चे को थोड़ा सा वक्त देंगे, बच्चा कुछ करके सीखे, जो करके सीखेगा उस पे जो चीज़ें आएंगी उस पे आधारित होगा हमारा खोज परख उपागम। तो इस तरीके से ये सवाल नंबर छः भी हमारा सॉल्व हो जाता है। अब चलते हैं सवाल नंबर सात की तरफ। तो सवाल नंबर सात में हमारे पास जो है वो सवाल नंबर सात में है कि छात्र गणितीय समस्याओं को हल करते समय गलतियां करते हैं। तो यहाँ जो हमारे पास आएगा जो भी है सवाल, गलतियाँ गलतियाँ करते हैं। देखिए इसमें जो हमारा ऑप्शन निकल कर आ रहा है, तो देखिए उसने कहा कि समस्याओं को हल करते समय गलतियां करते हैं। तो कौन-कौन सी गलतियां करते हैं? अब देखिए उनका सामाजिक आर्थिक स्तर क्यों करते हैं, क्योंकि समस्याएं जैसे गलतियां बच्चे ने की गणित को समस्याओं को हल करने में, तो क्या बच्चे में क्या हो सकता है, क्या उसके सामाजिक आर्थिक स्तर उनके निष्पादन को प्रभावित करता है, क्या उनकी आर्थिक समस्या उनके आड़े आ, आ रही है कि सामाजिक व्यवस्था आ रही है, एक चीज़ ये हो गई। फिर उसने कहा कि क्या वह अर्थ निर्माण के अपने प्रयास के संकल्पनाओं का वैकल्पिक निर्वाचन करते हैं, वह पर्याप्त अभ्यास नहीं करते, वह एक से अधिक पाठ्य पुस्तकों को नहीं पढ़ते। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अर्थ जो है यानी वह अर्थ निर्माण नहीं कर पाते, अर्थ निर्माण के अपने प्रयास में संकल्पनाओं का वैकल्पिक निर्वाचन करते हैं, यानी कोई ना कोई रास्ता खोजने की कोशिश करते हैं। इसी स्थिति में उनकी हल करते समय वो समस्याओं से ग्रसित हो जाते हैं। तो सवाल नंबर हमारा जो सेवन है उसका ऑप्शन नंबर टू सही हो जाता है। अब चलते हैं सवाल नंबर एट की तरफ। अब यहाँ देखिए सवाल नंबर एट में जो है आपके पास, उसमें कहा गया गणित की वर्तमान एनसीईआरटी पाठ्यपुस्तकें डैश की अनुशंसाओं को ध्यान में रखकर लिखी गई हैं। अब यहाँ बताया गया है कि किसकी अनुशंसा पर जो भी नीतियाँ आई हैं गवर्नमेंट की तरफ से, वो ऐसी कौन सी नीति है जिसके आधार पर एनसीईआरटी की पुस्तकों की अनुशंसा को रखा गया है, लिखा गया है। तो देखिए 2006 तो कोई ऐसी पॉलिसी ही नहीं आई, आपके दिमाग में आ जाना चाहिए। यानी पहले 2006 और ये इस एक तो सीबीएसई बोर्ड कहा गया तो उससे भी कोई लेना देना नहीं है। ठीक 2006 में कोई पॉलिसी नहीं आई ऐसी जो इस पर काम किया गया हो। तो एक तो राज्य बोर्ड द्वारा प्रस्तावित, तो एक तो बिल्कुल ही गलत हो रहा है यहाँ पर, क्योंकि एनसीईआरटी की बात की जा रही है यहाँ पर। तो यहाँ दो चीजें, तो ये दो ऑप्शंस बाहर हो गए। अगर आपको याद नहीं है उस स्थिति में हम बता रहे हैं। अब बचते हैं दो तरीके के ऑप्शंस। एक है हमारी नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो उन्नीस सौ छियानवे छियासी, ये राजीव गांधी के समय में आई थी, जो हमारे प्रधानमंत्री राजीव गांधी थे उनके समय में ये नीति आई थी। तो ये वहाँ उस समय की नीति है। इसमें कुछ नए विद्यालय जैसे नवोदय विद्यालय और बाकी चीज़ें इस तरह की बड़ी ही यहाँ पर चेंजेस हुए थे पढ़ाई के टर्म्स में, और शिक्षा को लेकर एक बड़ा बदलाव था। और फिर उसके बाद ये जो एनसीएफ प्रेजेंट टाइम में हम जो पढ़ रहे हैं वो एनसीएफ 2005 ही तो पढ़ रहे हैं, तो यानी वहाँ पर भी ऐसी कोई चर्चा नहीं थी। तो यहाँ हम सीधा सा एनसीएफ 2005 को टिक कर सकते हैं। अब चलते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। अगले सवाल में है देखिए, क्षेत्रमिति इकाई का योगात्मक आकलन डैश के द्वारा किया जाता है। अब क्षेत्रमिति है तो क्षेत्रमिति में हम एरिया, उसका परिमाप, ये सब चीज़ें उसमें हम निकालने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर जो चीज़ें आएंगी उसका आंसर क्या होगा, इस चीज़ पर आप थोड़ा सा सोच के देखिए कि क्या आप इस सवाल को समझ पा रहे हैं कि यहाँ पर क्या आएगा। तो यहाँ क्षेत्रमिति है, यानी जो क्षेत्र से एरिया से संबंधित चीज़ें होती हैं उनका योगात्मक आकलन हम कैसे करते हैं। तो आईसीटी गतिविधि, परियोजना कार्य या गणित प्रयोगशाला विधि, ये चीज़। तो यहाँ जो हम इसका प्रयोग करते हैं वो करते हैं पेपर पेंसिल परीक्षा के द्वारा। ये हमारा ऑप्शन सही हो जाता है। अब सवाल नंबर 10 की तरफ चलते हैं। सवाल नंबर 10 में है भारतीय अंक गणित का सबसे प्राचीन ग्रंथ। तो हिस्ट्री में आपने लीलावती पुस्तक के बारे में देखा है, पढ़ा, मैंने पढ़ा होगा कि लीलावती ने किसने लिखी। एलिमेंट्स, वक्षाली, हस्तग्रंथ, ब्रह्म स्फुट सिद्धांत, इन सब चीजों के बारे में यहाँ पर जो है लिखा हुआ है। अब इसमें से कौन सी है, तो ये जो है हमारा जो अंक गणित का सबसे प्राचीन ग्रंथ है वो कहा जाता है वक्षाली हस्त ग्रंथ। ये एक ऑप्शन सही हो गया, सवाल नंबर 10 का ऑप्शन नंबर 3 सही होगा। अब चलते हैं सवाल नंबर ग्यारह की तरफ। इस सवाल से तो आप परिचित ही हैं कि ह्यूरिस्टिक विधि के प्रवर्तक हैं कौन है, और इससे ये सवाल बहुत बार एग्जाम में आता है, तो यहाँ भी कंफ्यूजन होने की ज़रूरत नहीं है। आप सीधा सा सवाल नंबर 11 का ऑप्शन नंबर वन टिक कर सकते हैं, एच ई आर्मस्ट्रॉन्ग जो है इसके प्रवर्तक हैं। अब इसमें हम चलते हैं सवाल नंबर बारह की तरफ। सवाल नंबर बारह में है, गणित शिक्षण में मूल्यांकन किया जाना चाहिए। जो है गणित शिक्षण में मूल्यांकन किया जाना चाहिए, तो कैसे मूल्यांकन किया जाना चाहिए, क्या करना चाहिए? तो एक चीज़ तो है हमारे में कि हम जो पढ़ते आए हैं प्रेजेंट टाइम में, उसमें क्या है कि एक सतत मूल्यांकन, ठीक, और हर एक चीज़ को clear cut, step by marking, इन सब चीज़ों को ध्यान दिया जाता है। तो यानी एक एक चीज़ को हमें यहाँ लेना है, डायरेक्टली हम नहीं कर सकते, एक चीज़ की तो बात ही नहीं कर की जा रही इस समय। जब से छात्र केंद्रित व्यवस्था हुई है, स्टूडेंट सेंट्रलाइज, तब से हम सीधा एक एग्जाम नहीं लेते, स्टेप बाय एग्जाम लेते हैं, मूल्यांकन उनका करते हैं। उद्देश्यों के स्पष्टीकरण के उपरांत, ऐसा भी नहीं कि सारे उद्देश्य हम प्राप्त कर लें, स्पष्ट कर लें तब उसका हम मूल्यांकन करें। गृह कार्य देने के बाद तो वो तो एक छोटी सी प्रोसेस है, एक कक्षा में हमने आज गृह कार्य दिया, कल चेक कर लिया, तो एक उसका पार्ट है, तो इसका भी कोई नहीं। तो ये आप सब हटा देते हैं इस तरीके से, तो एक ऑप्शन आपके पास बच रहा है, प्रत्येक अवधारणा के स्पष्टीकरण के उपरांत। जब एक एक चीज हम क्लियर कर देंगे फिर उसके बाद हम उसका मूल्यांकन करेंगे, ये चीज निकलकर सामने आती, इसलिए ऑप्शन नंबर तीन सही हो जाता है। सवाल नंबर जो है तेरह है, कौन सी परीक्षा उद्देश्य केंद्रित होती है? तो उद्देश्य केंद्रित परीक्षा के बारे में यहाँ बताना है हमें। तो यहाँ पर जो आएगा हम देख सकते हैं कि पहला दिया है वस्तुनिष्ठ परीक्षा, निबंधात्मक परीक्षा, दोनों तरीके की परीक्षाओं का आयोजन किया जाता है। तो यानी यह ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, उपरोक्त दोनों। उसके बाद सवाल नंबर फोर्टीन है, पाठ्य योजना का निर्माण किया जाता। आप सभी ने पाठ्य योजना का निर्माण किया होगा, डीएलएड में, बीएड में, हर जगह आप टीचिंग के टाइम में जो है लघु और दीर्घ दो तरीके की जो है पाठ्य योजनाओं का निर्माण किया जाता है। और सोलह, पंद्रह, चौदह इस तरीके के कौशल से उनका विकास लघु पाठ्य योजना के तहत किया जाता है। अलग अलग फिर एक दीर्घ पाठ्य योजना बनाकर जो है एक सारे कौशलों को एक साथ जो है सीखा जाता है। ये ट्रेनिंग के दौरान चीज़ें सिखाई जाती हैं। तो आप इससे समझ सकते हैं कि सबसे ज़्यादा जो है यहाँ किससे सहायता मिलती है? तो सबसे ज़्यादा सहायता मिलती है, आप क्या बता सकते हैं कि छात्रों को या प्रधानाचार्य को सिर्फ दिखाने के लिए होता है, या उपरोक्त सभी, या अध्यापक की सहायता के लिए। तो यहाँ जो है वो अध्यापक की सहायता के लिए होता है, क्योंकि अध्यापक जो पाठ्य योजना बनाएगा उस पाठ्य योजना के अंतर्गत ही बच्चे को पढ़ाएगा, क्योंकि ऐसा ना हो कि शिक्षक उस टॉपिक से ही इत्र चला जाए और जो पढ़ाना है वो कम पढ़ाए और बाकी सारी चीज़ें बहुत सारी पढ़ा दे। तो जो सिलेबस, जो चीज़ें हमें पढ़ानी है उस पीरियड में, उस क्लास के अंतर्गत, तो उससे डिसाइड होना चाहिए कि इतनी चीज़ें हम बच्चे को कंटेंट देंगे, तो उससे इतर यानी उससे अलग ना जाने पाए अध्यापक, इसलिए उसकी सहायता और सटीक कंटेंट के साथ पढ़ाने में हेल्पफुल होता है। तो यहाँ ऑप्शन हमारा हो जाएगा वन, ऑप्शन नंबर वन सही हो जाएगा। अब चलते हैं अपने लास्ट सवाल की तरफ। शिक्षण प्रतिमानों की प्रकृति होती है मनोवैज्ञानिक जो प्रतिमान मॉडल हम बनाते हैं दिखाने के लिए टीएलएम की जगह इस्तेमाल करते हैं प्रतिमान। तो यहाँ क्या है कि उन प्रतिमानों यानी शिक्षण प्रतिमान जो हमारे हैं, एजुकेशनल मॉडल हैं, उनको जो हम बनाते हैं तो वो कैसे होने चाहिए? सिर्फ दार्शनिक हो या सिर्फ मनोवैज्ञानिक हो, वो सिर्फ वैज्ञानिक होने चाहिए जो अपनी कसौटी पर खरे उतरें, यानी उनमें गलतियों के चांस नहीं होने चाहिए। तो इस प्रकार हमने अपने पंद्रह सवाल देख लिए, उनको लगाया, हल किया, उनके पीछे के कॉन्सेप्ट्स को समझे। अगर आपको एक वीडियो को अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अगले पंद्रह सवालों के लिए बेल आइकन ना दबाना भूलें, जिससे आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले और आपके साथ आपकी तैयारी में हम जो है निरंतर प्रयास कर रहे हैं, जिससे आपकी सीटेट की तैयारी बहुत बेहतर हो और पेडागोजी के जो सवाल हैं, जो मैथ्स के सवाल हैं, वो कहीं पर भी आपको दिक्कत या आपको फंसा ना पाएँ और आपको प्रॉब्लम, आपके लिए प्रॉब्लम ना खड़ी कर पाएँ और जो है आप सीटेट अच्छे अंकों के साथ क्वालिफाई कर सकें। सिर्फ पासिंग मार्क ही नहीं कि आप 90 ले आएँ और क्वालिफाई कर जाएं, नहीं, आप मोर देन 100, मोर देन 110 के आसपास लाएं और अच्छे अंकों के साथ कॉन्फिडेंस बनाकर सॉल्व कर सकें। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और नेक्स्ट 15 क्वेश्चंस के साथ। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।